अभ्यारतियों की जो मांग है वो जाइज मांग है उनके साथ अन्याय हुआ है मैंने पहले भी कहा था जब 2022 विधानसवा चनाओं से पहले आंदोलन चल रहा था उन्होंने बहुत मेहनत की सब लोगों को मजबूर किया कि हाँ इनकी बात रखें तब सरकार ने इनकी बात को म सब्सक्राइब करने की जिम्मेदारी ना तो ताकत मेरे हाथ में इनके हाथ में वह सब ताकत सरकार के हाथ जब सरकार ही ना करना चाहे सरकार ही चोरी करने पर डखैती करने पर उतारू हो जाए तो फिर कहां सन्याय होगा यह तो मुक्यमंतरी के बाएं हाथ का हो एक कलम चलानी है उनको और यह काम हो जाएगा लेकिन 500 से ज्यादा दिन हो गए इन बच्चों को भिलगते हुए माटने जाते हैं जिनके पहर चूहते हैं जिननकल रश्तिरार बताते हैं पार कापको पैस की की नियुक्तिफर चींने हर सब्सक्राइब मेंसा कर रहे हो जब अब यह जाते हैं भाजपा के दफ्तर के पास या बाजपा के मंत्रों से मिलने के लिए सरकार उनके तो लाटियों से फीटते हैं अभी मैंने देखा एक वह प्रेग्नेंट थी उसको अब वह इसा उठा के लेकार जानवर उक्तर है जो सलूग कर रहे हैं जनता देख रही है तंत्र में इसकी कोई जगहा नहीं है और सरकार ने चोरी की है सरकार को इस बात पर खेट परकेट करना चाहिए लेकिन ऐसा लगता है जैसे भाजपा के लोग का जमीर बर गया हुआ है मुझे बाजपा के मुख्यमंत्री से वर्तवां से कोई तकलीब नहीं है उसका कारण कर रहे हैं इसका मलब अपने स्वार्थ की राजनीति के चक्कर में इनके गरीबों के साथ अन्या है और इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा तो मैं तो इनसे भी कहूंगा कि अब ये समयंदार होगे इनको समझना चाहिए कि आसानी से कोई अधिकार मिलेगा नहीं अगर वास् सब्सक्राइब कर लोगी कोई ठोस कदम उठाना पड़ेगा कई बार इन्होंने आत्मत्य का प्रयास किया कई और प्रयास की अब मुझे बच्चों ने कहा कि हम यहां सुसाइड करेंगे तो मैंने चलना चाहिए सब्सक्राइब करेंगे कि हमें क्या करना है और एक बढ़िया प्लान बनाके हम लोग करेंगे लेकिन इस बार जो लर्व संगर्स होगा वार पार का होगा क्योंकि अगर इनको रोज-रोज इन इस हालातों में देखना कटना ही बहा है और इनको मारपिट इनके साथ इनका अपमान होते नहीं देखा जा सकते अब कुछ बड़ा करेंगे ऐसा करेंगे सरकार को मजबूर हो के इनको न्युकते देनी पाए